Hi there, this is M. Rehman and I welcome you to Oracy Classes of English Language. Today our topic is UP board based important questions based on passive voice. Active voice से passive voice हो चाहे passive voice से एक्टिव वॉइस हो, तो इस वॉइस चैप्टर के अंदर हम एक सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम UP board class 10th के सारी वॉइस को कवर करेंगे, वो चाहे एक्टिव से पैसिव की तरफ हो चाहे पैसिव से एक्टिव की तरफ हो। और ये एग्जाम्पल सिर्फ 10th के लिए ही नहीं बल्कि 11th और 12th के लिए भी इक्वली इम्पोर्टेंट हैं, तो इनको आप अच्छे से समझेंगे। ये, आ, एक्सरसाइज हमारे को कब काम आने वाली है? पहली बात तो ये 2014 से लेकर 2019 तक के सभी इंपॉर्टेंट selected questions पर बेस्ड है। दूसरी बात यह है कि इसमें हर तरह का एक क्वेश्चन उठाया गया है जो कि बार-बार अलग-अलग वर्ड्स में रिपीट होता है। तो अगर हमारे पास कम टाइम है और हमें बहुत कम टाइम के अंदर board में प्रिपेयर होना है, श्योर मार्क्स लाना है, तो आप इन questions को कई कई बार करके देखें, बिल्कुल आपको सक्सेस हाथ लगने वाली है। तो अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो आप करें और कमेंट सेक्शन के थ्रू हमें बताएं कि स्टोरी ट्रांसलेशन हिंदी से english में आप कर पाते हैं या नहीं, और क्या नई टेक्निक्स और हो सकती हैं कि हमारी ट्रांसलेशन और हमारी कन्वर्जेशन भी ईजी हो जाए। तो इसको हम देखेंगे आगे की दूसरी वीडियोस में। अब हम शुरू करते हैं 2014 से 19 तक के एक्टिव और Passive voice जो कि बार-बार रिपीट हुए हैं। हमारा पहला क्वेश्चन कुछ इस तरह से है। यहाँ पर आप देख रहे हैं the hunter shot the tiger. तो आप देखेंगे कि जब हम पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं तो किसी भी एक्टिव वॉइस से Passive voice बनाने में आपको सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को पहचानना बेइंतहा ज़रूरी होता है। और हमने एक सीरीज़ में वीडियोस बनाई हुई हैं कि आप सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट को कैसे पहचानें, किस टेंस में क्या एडिशनली आप ऐड करें और किस तरह से ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट पर, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट पर, नॉमिनेटिव केस से ऑब्जेक्टिव केस में, ऑब्जेक्टिव से नॉमिनेट में, अ, बदलें। ये आपको पूरा उन वीडियोस को सर्च करके हमारे चैनल पर स्टडी करना होगा। क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं board के इम्पोर्टेंट selected questions की और कई सारे ईयर्स के questions में से हमने हर तरह का एक एक यहाँ चुना है। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट आपसे बात करेंगे। शॉर्ट वर्ब है, शॉर्ट के बाद जो आपका नाउन या प्रोनाउन आता है पहला वो आपका ऑब्जेक्ट है और ये आपका सब्जेक्ट है। तो इसे किस तरह से आप सॉल्व करेंगे? इसे सबसे पहले आपने, आ, इस जो नाउन दिया है उसको सब्जेक्ट की जगह पर रिप्लेस कर लेना है और आप लिखेंगे the tiger टाइगर इधर आ गया। जब भी सेकंड फॉर्म आपको दी गई हो आप वॉज वर का यूज करते हैं इस आए हुए नाउन के बेस पर। इट मीन्स टाइगर सिंगुलर है, टाइगर पहले आया तो टाइगर एक होता है तो वॉज लगाया आपने, वॉज के बाद आपने शॉर्ट लिखा और जो आपका नॉमिनेटिव केस या सब्जेक्ट के शुरू में था या वर्ब से पहले लिखा था उसको आप कहाँ पर लिख देते हैं, उसको आप लिख देते हैं by the hunter, by the hunter. दूसरा क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि अब की बार हमें बिगिनिंग में दिया है हैव, हमारा सब्जेक्ट है दे, हमारा ऑब्जेक्ट है यू, तो यू जो वर्ब के बाद है वो वर्ब से पहले आएगा, हेल्पिंग वर्ब अपनी जगह पर रहेगी। अभी यहाँ पर हमें ऐसा लगा जैसे मान लीजिए कि ऑब्जेक्ट बिगिनिंग में आता है, नहीं, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट की जगह पर आता है, सब्जेक्ट की जगह है आपकी यहाँ पर, तो यू यहाँ पर आएगा और यू के लिए हैव प्लूरल होने पर हैव ही रहेगा। तो आप क्या लिखेंगे, आपने पहले हेल्पिंग वर्ब जो अगर शुरू में लिखी है तो हेल्पिंग वर्ब आप शुरू में ही लिखेंगे और यू की जगह पर, दे की जगह पर आप यू ले आएंगे और हैव आने पर आपको बीन लगाना पड़ता है। आप कहीं एक पेज पर लिख लें कि हैव के साथ आप बीन लगाते हैं और थर्ड फॉर्म आपको यहाँ पर रखी रखाई मिल गई है हेल्प्ड, और आप करेंगे बाय, यहाँ पर था दैम, जो दे है तो दैम में कर देंगे, अगर आई होता तो मी कर देते, वी होता तो अस कर देते। तो जो यहाँ पर होता है सब्जेक्ट उसको आपको ऑब्जेक्टिव केस में डालना पड़ता है, तो यहाँ पर हमने दे का दैम कर दिया। तो I hope कि ये बड़े अच्छे से समझ में आया होगा। इसके अलावा भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में आप लिख करके भेज देंगे। हेल्प हिम, जब हमें कोई सब्जेक्ट दिया नहीं होता तो हम उसकी बिगिनिंग लेट से करते हैं। लेट के बाद जो ये वर्ब के बाद दिया गया है ये आपका पहले आ जाएगा और ये हिम का हिम ही रहता है लेट वाले केस में, इसको ही नहीं करते हैं, नहीं करते हैं। और इसके बाद आपको एडिशनली बी लगाना पड़ता है और ये जो हेल्प आपको वर्ब दी गई थी इसको आप थर्ड फॉर्म करते हैं। अब यहाँ पर है ही सेटिस्फाइड एवरीबडी, तो यहाँ पर एवरीबडी किसकी जगह आएगा, ही की जगह पर। ही सेटिस्फाइड में सेकंड फॉर्म है तो सेकंड फॉर्म वाले में वाज वर आप यूज करेंगे, तो यहाँ आया वॉज सेटिस्फाइड। अब सेटिस्फाइड के साथ आपको विद लगाना होता है, सेटिस्फाइड विद, ये स्पेशल रूल है, आपको अलग से learn करना है कि सेटिस्फाइड आने पर बाय नहीं लगता और यहाँ पर हिम हो जाएगा।
तो ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो हमने यहाँ पर सेलेक्ट किए हुए हैं, board questions हैं। तो यहाँ सेटिस्फाइड के साथ विद लगाते हैं, नॉन के साथ टू लगाते हैं। ऐसे ही दूसरे वर्ड्स हैं अभी आपके सामने आने वाले हैं, आप यहाँ से इनको नोट कर लें। इसके बाद है please put the book on the table. तो प्लीज़ की जगह आपको ये पूरा फ्रेज लिखना होता है, यू आर रिक्वेस्टेड। किसकी जगह पर लिखना होता है? काइंडली की जगह। ये काइंडली भी हो सकता है। ये इस आपने इसका सब्स्टिट्यूट लिख दिया। अब आपको पुट से लेकर सारा कॉपी कर देना है टू लगाने के बाद। आपने टू लगाया और पुट से आगे आप यहाँ देख सकते हैं एज इट इज सारा कॉपी कर देंगे। You are requested to put, और क्या लिखेंगे, the book on the table, on the table. तो ये हमने अभी फाइव क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। अब हम चलते हैं सम मोर questions की तरफ। सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स में है द जज फाउंड द प्रिजनर गिल्टी। अब यहाँ पर क्या होता है कि जब हम ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करते हैं तो हमें ये मालूम होता है कि वर्ब के बाद आने वाला जो भी वर्ड है वो ऑब्जेक्ट होता है। अब वर्ब के बाद तो बहुत सारे वर्ड्स आए हुए हैं, अब भाई कौन सा वर्ब, कौन सा वर्ड ऑब्जेक्ट होगा? तो let me tell you one thing कि वर्ब के बाद आने वाला पहला नाउन या प्रोनाउन ऑब्जेक्ट होता है। ऑब्जेक्ट एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, आपको पहला पिक कर लेना है, सेफ टू राइट। और अगर आपको पहला नाउन जो है अगर आपको लेट मिलता है, थोड़ा बाद में मिलता है, तो उससे पहले आने वाले सारे वर्ड्स जो वर्ब के बाद से शुरू होते हैं और उस नाउन तक जाते हैं वो सारे कॉपी होंगे। तो यहाँ पर आपको फाउंड मिला, उसके बाद प्रिजनर यहाँ पर मिला, आप देख सकते हैं, और यहाँ पर द इसके साथ है। तो द प्रिजनर को आपने द जज की तरफ जा द जज के पास लगाना है या इसके प्लेस पर लगाना है। तो आप क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे द प्रिजनर वॉज फाउंड। अब ये जो पोर्शन आपका बच गया, देखिए ये वाला पोर्शन तो आपका सारा यहाँ से कॉपी हो गया, ये बचा, तो ये आप सारा लास्ट में कॉपी कर देते हैं और सब उतार देना है। अब ये जो बिगिनिंग में लिखे थे सब्जेक्ट की जगह पर, ये आपको बाय लगाकर नाउन होने पर एज इट इज कॉपी कर देना है।
by the जज। The teacher beat the mischievous boy. अब ये जो वर्ब बीट है ये फर्स्ट फॉर्म भी आपकी और सेकंड फॉर्म भी एक जैसी लगती हैं। अब ये कैसे पता चले कि ये फर्स्ट फॉर्म है कि सेकंड फॉर्म है? देखिए द टीचर सिंगुलर है, अगर ये सिंगुलर प्रेजेंट में होते तो एस लगता, एस यहाँ लगा नहीं है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सेकंड फॉर्म है। अब बॉय हमें यहाँ पर मिला, उससे पहले मिस्चीवियस एडजेक्टिव मिला, उससे पहले द मिला, तो हम ये सारा आपको द टीचर की जगह लगाएंगे और आपका आंसर हो जाएगा the mischievous boy was beaten. कुछ वर्ब्स ऐसी होती हैं जिसमें स्टूडेंट्स को एक कन्फ्यूजन रहता है कि हर जगह ईडी लगा दो, ईडी लगा दो, ईडी लगा दो और आपकी थर्ड फॉर्म बन जाएगी। It's not a fact. आपको वर्ब learn करनी है। जैसे कि यहाँ पर फाउंड था, अगर ढूंढना है तो फाइंड, फाउंड, फाउंड, और अगर नींव रखनी है तो फाउंड, फाउंडेड, फाउंडेड। तो ये आपको learn करनी होंगी और ऐसी वर्ब्स को आप कलेक्ट करिए। अगर इन वर्ब्स में कंफ्यूजन है तो आपका जो वर्ब फिलिंग का 2 मार्क का क्वेश्चन है वो छूट जाएगा। इसलिए आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखें, हम ऐसी सारी वर्ब्स कलेक्ट करके आपको एक साथ दे देंगे और आपको board में बिल्कुल मार नहीं खानी पड़ेगी। The mischievous boy was beaten by the teacher. कुछ भी मुश्किल नहीं है, कॉन्सेंट्रेट करना, इस नियत से बैठना कि मैं सीखने जा रहा हूँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप बार-बार इनकी प्रैक्टिस करें, इनको लिख लें, और अगर ये सेंटेंसेस आपको Passive voice में डालने आ जाते हैं तो कोई भी सेंटेंस नहीं रुकेगा। हिज रिप्लाई सरप्राइज्ड मी, तो यहाँ पर मी को आप आई बनाकर लाएंगे, हिज रिप्लाई की जगह आई सेकंड फॉर्म है, इसलिए आप यहाँ पर वॉज लिखेंगे, और थर्ड फॉर्म और सेकंड फॉर्म एक जैसी होती है। सरप्राइज्ड, अब सरप्राइज्ड के बाद ऑलवेज बियर इन माइंड, याद रखें कि आपको एट लगाना है, बाय नहीं लगाना है। एट हिज रिप्लाई, ये आपको याद रखना है, जैसे कि अभी हमने सेटिस्फाइड के केस में स्टडी किया था। Please keep to the left. अब यहाँ पर प्लीज को हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे यू आर रिक्वेस्टेड टू, अभी हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया पिछले क्वेश्चन में, सारा कॉपी कर दीजिए, to keep to the left.
ऐसे ही कुछ दूसरे selected questions और हैं, उन्हें भी देखते चलते हैं। हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, ब्रिंग अ ग्लास वाटर। अब यहाँ पर हमें ऑब्जेक्ट पहचानने में प्रॉब्लम आएगी। बोर्ड, अ, क्लासेस में जो भी questions आते हैं कहीं ना कहीं उसमें कुछ ट्रिकी होता है, कुछ भी आसान नहीं होता, और सही कहें तो कुछ भी ऐसा नहीं होता जो नामुमकिन हो, इम्पॉसिबल हो, असंभव हो या मुश्किल हो। तो ब्रिंग अ ग्लास ऑफ वाटर, तो हमें अभी मालूम हुआ, थोड़ी देर पहले हमने बोला कि ब्रिंग वर्ब है और उसके बाद आने वाला जो आपका पहला नाउन या प्रोनाउन है वह आपका क्या होगा, वह आपका होगा ऑब्जेक्ट। लेकिन हमेशा याद रखना है आपको कि अगर वो ऑफ से जुड़ा है तो ऑफ से कनेक्ट होकर पूरा ही ऑब्जेक्ट पर वो फ्रेज जाना है। फ्रेज उसे कहते हैं जब आपके ऑब्जेक्ट नाउन में कुछ ऐड होता है और अदर वर्ड्स के साथ। तो आपका आंसर कैसे बनेगा, आपका आंसर बनेगा लेट। हमने बताया कि जब वर्ब की बिगिनिंग, आ, बिगिनिंग में वर्ब आपको आ जाए तो आप लेट लगाते हैं, और जो वर्ब के बाद है वो पहले आएगा और वर्ब पीछे चली जाएगी। तो हमने क्या किया, अ ग्लास वाटर को हम पहले ले आए, अ ग्लास ऑफ वाटर, ये हमारा पूरा ऑब्जेक्ट है। अब हमने क्या करना है, बी लगाकर वर्ब की थर्ड फॉर्म करनी है, बी ब्रॉट। अब यहाँ पर स्टूडेंट्स ने एक बात याद रखनी है कि बॉट और ब्रॉट में डिफरेंस है, बॉट में और ब्रॉट में डिफरेंस है। और आप जो है क्या करते हैं, आप बॉट को यूज़ कर लेते हैं, ये बहुत गलत बात होगी। तो ब्रिंग का ब्रॉट आपने लगाना है। Uh, question number 11, who writes a letter. अब हु इन इटसेल्फ एक ऐसा क्वेश्चन है जो सब्जेक्ट है, ये आपका ऑब्जेक्ट है। अब चूंकि ये सब्जेक्ट है इसलिए आपको बाय लगाना है, चूंकि ये ऑब्जेक्ट है, सॉरी, अ, क्योंकि क्वेश्चन वर्ड है इसलिए ये शुरू में आएगा। तो जैसे ही का हिम होता है, दे का देम होता है, वैसे ही हु का हुम होता है। तो हु जब पीछे आएगा तो बाय हुम बनेगा, लेकिन क्वेश्चन वर्ड होने की वजह से इसको हम बिगिनिंग में ही रखे रहते हैं। तो बाय हुम आ गया। अब चूंकि ये क्वेश्चन वर्ड है तो इसकी हेल्पिंग वर्ब की जगह छोड़ दीजिए, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट में और पास्ट इंडेफिनिट में हमें ये मालूम नहीं होता कि हम सिंगुलर माने या प्लूरल। तो अ लेटर हमें मिला यहाँ पर रखा हुआ। आप जानते हैं कि जब हम Passive voice बनाते हैं तो हमारा ऑब्जेक्ट पहले आ जाता है और वर्ब पीछे चली जाती है। वर्ब क्या है, रिटन, वर्ब है रिटन, तो यहाँ पर आ जाएगा बाय होम। अब लेटर है, अब यहाँ पर क्या था, राइट्स, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका is. By whom is a letter written.
ये आप प्रैक्टिस कीजिए। हेल्पिंग वर्ब पहले आएगी और जो आपका वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट था वो थर्ड नंबर पे आएगा, ये हमेशा याद रखना। Did you finish your work in time, तो ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है, सब्जेक्ट है आपका यहाँ, फिनिश आपकी वर्ब है और योर वर्क आपका ऑब्जेक्ट है, तो योर वर्क कहाँ जाएगा, यू की जगह पर। और जब योर वर्क यहाँ पर आपका आएगा तो वर्क एक है तो यहाँ हो जाएगा वॉज। तो आप किस तरह से यूज़ करेंगे, वॉज योर वर्क। अब वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी फिनिश्ड, जितना बचा है सारा कॉपी कर दीजिए, इन टाइम बाय यू। इंटरोगेटिव होने पर पंक्चुएशन का ध्यान रखें। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 13 में कुछ खास बात है और आप देखेंगे कि इसमें एक ऑब्जेक्ट आपका यहाँ है और एक ऑब्जेक्ट आपका यहाँ है। तो हम क्या करेंगे, पहले ऑब्जेक्ट 1 को यहाँ पर लेकर के आते हैं। हमने कहा I gave होने पर हमने लिखा was given, I was given, सारा कॉपी कर दीजिए, वर्ब के बाद सारा उतार देते हैं। अ ग्लास वाटर बाय ही का हो जाएगा आपका हिम। अब इसका एक दूसरा फॉर्म है जो हम दूसरे कलर से करेंगे। ये था हमारा ऑब्जेक्ट 1, ये हमने कर दिया एक अकेले टाइप में। अब हम दूसरा टाइप यहाँ पर ले रहे हैं, ये आप समझ सकते हैं। अब हम ऑब्जेक्ट, ये जो हमारा ऑब्जेक्ट 2 है इसको हम पहले लाएंगे ही की जगह पर, मी को पीछे ही छोड़ देंगे। इसको हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं, सजीव को, जीवित को हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं। अब एक बात और बताई थी कि जो ऑफ से जुड़ा हो वो सारा आता है, तो आप लिखेंगे a glass water was given. अब यहाँ जो टू बचा, इस टू को हम कुछ अलग तरह से लिख रहे हैं। आप लिखेंगे टू मी। ये आपको ख़ास ध्यान रखना है कि जब भी आपके पास यहाँ पर टू आता है तो आप क्या करते हैं, सॉरी, जब भी आपके पास मी हो और आप सजीव ऑब्जेक्ट को पीछे ही छोड़ दें, बिगिनिंग में ना लाएं, तो टू एडिशनल लगाना पड़ता है वर्ब गिव या गिवन आने पर। बाय, uh, uh, हिम।
ये आपका हो गया। नेक्स्ट है Rita can not do this work. तो यहाँ पर दिस वर्क आपका ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्ट है और रीता यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट है। तो जितनी भी मॉडल्स होती हैं आपकी, कैन है, कुड है, मे है, मस्ट, माइट, शैल, विल, इनमें सब में बी एडिशनली आपको यूज़ करना होता है। तो यहाँ पर बाकी सब कुछ एज इट इज़ आप जानते हो कि कैसे करना है। तो आप लिखते हो this work can not be do का थर्ड फॉर्म डन बाय रीता। तो ये आपको प्रॉपरली समझ में आ गया। अभी एक और दो एग्जाम्पल्स और हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आइए देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 15 में हम देखेंगे कि हमारे पास वर्ब है नो, नो के बाद ऑब्जेक्ट है हिम, तो हम हिम को ले आए यहाँ पर। तो यहाँ पर हम लाएंगे तो हमने क्या मिस्टेक किया है, हिम कर दिया हमने, यहाँ पर इसको ही करके लाना है। ही प्रेजेंट है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में जिसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, एस और ई एस लगता है, उसमें इज आर एम हम अपने पास से लगाते हैं, तो ही इज़। अब यहाँ पर आ गया नोन। जब भी वर्ब नोन आ जाए तो आप यहाँ पर बाय की जगह पर क्या लगाते हैं, पहले सारा कॉपी कर दीजिए, he is known very well, और आप लास्ट में क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे टू। यहाँ पर आपको नो वाले में बाय नहीं लगाना होता और आप लिख देंगे मी। तो ये स्पेशल किस लिए है, ये स्पेशल इसलिए है कि जब भी आपको यहाँ नो दे रखा हो तो आप टू लगाते हैं, बाय नहीं लगाते हैं। ये आपको अच्छे से समझ लेना है। इसके बाद आपको आता है डू दिस वर्क, ये काम कीजिए। तो डू का मतलब प्रेजेंट इंडेफिनिट नहीं होता, हमेशा इंपेरेटिव भी हो सकता है। तो डू से पहले कोई सब्जेक्ट नहीं है और दिस वर्क आपका ऑब्जेक्ट है, तो आप क्या करेंगे, लेट दिस वर्क बी और डू की थर्ड फॉर्म डन। तो इसको इंपेरेटिव आप समझिए क्योंकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बिगिनिंग में है, ये डू प्रेजेंट इंडेफिनिट का नहीं है। अगर ये प्रेजेंट इंडेफिनिट वाला डू होता तो इसके बाद सब्जेक्ट और फिर वर्ब और फिर आगे दूसरी चीज़ें होती। तो इस तरह से हम आपके लिए जितने भी आपके टॉपिक्स हैं सभी पर selected questions की, आ, जो selected questions हैं उनके up board में जो रिपीट हुए हैं questions बार-बार, उनको हम आपको एक ही वीडियो में एक साथ करके देंगे। बहुत कम समय में आप उनकी बार-बार प्रैक्टिस करके तैयारी कर सकते हैं। जो, आ, सेक्शंस, जो, आ, टॉपिक्स आपके कमज़ोर हैं उनको आप कमेंट सेक्शन में हमें लिख करके भेज सकते हैं। और मिलते हैं जल्दी इसी तरह की दूसरी वीडियोस के साथ। बने रहिए हमारे साथ और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for being with us, thanks a lot.